हे एवरीवन, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? I welcome all of you to the A S Y zone. आज की वीडियो एक ऐसे टॉपिक के ऊपर है, ठीक है, जो आज के टाइम पे इंडिया में बहुत ज़्यादा फैल चुका है। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल देखा होगा, बहुत ही आसान भाषा में हम लोग आपको black fungus के बारे में समझाने वाले हैं। मानते हैं इस वीडियो में थोड़ा डिले हो गया वीडियो को अपलोड करने में, we were going through some issues, we are very sorry for that, ठीक है, पर बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड करना हमारी जिम्मेदारी है। एंड बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो black fungus आज का हमारा टॉपिक है और भारत में रहने की वजह से हम लोगों के लिए ये जानना ज़रूरी होता है इससे बचाव कैसे हो, ताकि अगर हम इसके बारे में जान चुके हों और कोई अफवाह फैला रहा हो तो वो भी हम लोगों को अफेक्ट ना करे, हम लोगों को जागरूक कर सकें, ठीक है। और अगर आप कि-, किसी एग्ज़ाम के एस्पिरेंट हैं तो, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, एज करंट अफेयर भी और बाकी नॉलेज के लिए तो हो ही जाता है। तो लेट्स स्टार्ट, ठीक है। Black fungus आज के टाइम पे हमारे ओवरऑल इंडिया में आधे से ज़्यादा स्टेट्स ने इसको महामारी घोषित कर चुके हैं, एपिडेमिक घोषित कर चुके हैं, ठीक है। और ये कोई नई बीमारी नहीं है, ये एक पुरानी इन्फेक्शन है, लेकिन उस टाइम पे बहुत ज़्यादा रेयर हुआ करता था, जो कि only and only diabetic patients में पाया जाता था मोस्टली, ठीक है। पर जब से ये चाइनीज़ वायरस या कोरोना वायरस आया है तो आफ्टर दैट इसके केसेस में बहुत ज़्यादा सर्ज आया है। तो आज के टाइम पे इंडिया में मुझे लगता है ओवर फाइव थाउजेंड केसेस इसके हैं और बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। तो अब ये black fungus जो है ये इसका कॉमन नेम है, ठीक है। इसका साइंटिफिक नाम है म्यूक्रोमाइकोसिस, साइंटिफिक नाम है म्यूक्रोमाइकोसिस, ठीक है। और जो ये सबसे पहले इफेक्ट करता है हमारे ऑर्गन्स को वो है साइनस, नोज या हमारे लंग्स, फेफड़ों को, क्योंकि ये सबसे ये फैलता है म्यूक्रोमाइट्स नाम के मोल्ड्स। मोल्ड्स क्या है? एक प्रकार का फंजाई है, ठीक है, उनसे फैलता है म्यूक्रोमाइट्स से, जो कि हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे पर्यावरण में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। परंतु ये अगर आपका इम्यून सिस्टम, ठीक है, हेल्दी है तो आपको कोई थ्रेट पोज नहीं करते हैं। पर क्योंकि कोरोना वायरस से लोगों का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाता था, तो इसीलिए उनमें ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है। अब ये जान लेते हैं कि कौन-कौन से एरियाज ये इफेक्ट करता है। तो फर्स्ट हमने जैसे कि जाना नोज़ को इफेक्ट करता है क्योंकि आप इनको इनहेल कर रहे हैं। सेकंड, नोज़ से ये आपकी आईज में फैलता है and then to the brain, ठीक है। तो as it affects your eyes and brain becomes very harmful, ठीक है। और म्यूक्रोमाइकोसिस या black fungus एक फंगल इन्फेक्शन है। जैसे कि मैंने बताया, ये म्यूक्रोमाइट्स नाम के मोल्ड से फैलता है, ठीक है। तो फंगल इन्फेक्शन है और इसको दो नामों से जाना जाता है अगर ये आपके डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को इफेक्ट करता है। डिफरेंट बॉडी पार्ट्स यानी या अगर ये आपके फेस या आईज को इफेक्ट करता है और या आपके ब्रेन को इफेक्ट करता है, तो इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो अगर ये आपके फेस या आईज को इफेक्ट करता है तो इसको कहते हैं राइनो ऑर्बिटल म्यूक्रोमाइकोसिस, ठीक है। और अगर ये आपको ब्रेन को इफेक्ट करता है तो इसको कहते हैं pulmonary mucormycosis, pulmonary as in brain के रिस्पेक्ट में, ठीक है। और अब जान लेते हैं कि सबसे ज़्यादा कौन लोग इससे अफेक्टेड हो रहे हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा तो पहले केस तो वही है जो जिनमें पुराना पाया जाता था, डायबिटिक पेशेंट्स, ठीक है। सेकंड वो लोग हैं जिनको डायबिटीज़ भी है और रिसेंटली वो कोरोना वायरस की चपेट में आए हैं या उससे रिकवर हुए हैं, ठीक है। और कोरोना वायरस में भी कौन कौन से लोग सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, वो है जो ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम पे थे या दूसरे जिनको स्टेरॉइड्स दिए गए थे ट्रीटमेंट के टाइम पे कोरोना वायरस में, ठीक है, ये स्टेरॉइड दिए जा रहे हैं। अब इसके सिम्टम्स 10 से 12 दिन में दिखने शुरू हो जाते हैं black fungus या म्यूक्रोमाइकोसिस के, ठीक है। सिम्टम्स के बारे में जान लेते हैं क्या क्या इसके सिम्टम्स हैं, ठीक है। तो सिम्टम्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेन सिम्टम्स आप लोगों को बता दूं। पहला है नेजल ब्लॉकेज, मतलब आपके नाक बंद होना। दूसरा है ब्लैकिश या bloody discharge from your nose, मतलब आपकी नाक से कोई ब्लैकिश काला या ब्लडी खून का डिस्चार्ज, खून निकल रहा है, ठीक है। तीसरा है स्वेलिंग ऑफ आईज, मतलब आपकी आंखों में सूजन आ जाना। चौथा है pain of your cheek bones, आपकी जो चीक बोन्स है उनमें दर्द होने लग जाना। Fifth is loosening of your teeth, आपको ये लगेगा कि आपके दांत ढीले हैं, ढीले हो रहे हैं, ठीक है। सिक्स is blurred और डबल विजन, जो आपकी विजन है, ठीक है, देखने की क्षमता है, उसको आप धुंधला पाएंगे और आप लोगों को दोहरी चीज़ें दिखने लगेंगी। Six seventh is your chest pain, छाती में दर्द होना। Eighth is skin lesion, skin lesion as in skin में वुंड हो जाना या स्किन हर्ट करना, ठीक है। And ninth is blood clotting, खून के थक्के बन जाना। तो ये इसके मेजर सिम्टम्स हैं। अगर आप लोगों को कहीं पे भी ये सिम्टम्स किसी में भी या खुद में दिख रहे हैं तो जल्द से जल्द अपना इला, इलाज करवाएं या टेस्ट करवाएं, ठीक है। इसके प्रिकॉशंस और प्रिवेंशन देख लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। फर्स्ट is, अगर आपको कोरोना वायरस हुआ है या आप उससे रिकवर हुए हैं तो जो आपके स्टेरॉइड्स के डोजेज है ना, उनको बहुत ज़्यादा एडमिनिस्टर करके आप लोगों को लेने की ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि सबसे ज़्यादा कोरोना पेशेंट्स में देखा जा रहा है और उनमें भी ऐसे लोगों में देखा जा रहा है जिनको स्टेरॉइड्स दिए गए हैं, ये जो ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम पे हों। तो स्टेरॉइड्स के डोजेस आप लोगों को बहुत एडमिनिस्टर्ड तरीके से लेने पड़ेंगे। तो सेकेंड is, जब आप, अगर आप डायबिटिक पेशेंट हो और आप कोरोना वायरस की चपेट में भी हो या आप रिकवर हो चुके हो, उसमें आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है उसको बहुत केयरफुली ट्रैक करना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है, क्योंकि blood glucose level shows the amount of sugar in your body, ठीक है। तो द थर्ड इज, अगर कोई पेशेंट जो कोरोना वायरस से अफेक्टेड है और ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम पे है, तो कभी-कभी जब उसका ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम का ह्यूमिडिफाइड, ह्यूमिडिफायर होता है, उसमें जो पानी हुआ है अगर वो गंदा है तो उसकी वजह से भी वो बंदा black fungus से इन्फेक्टेड हो जाता है, क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक है। और जैसे कि मैंने बताया black fungus नेचुरली हमारे पर्यावरण में पाया जाता है, ठीक है। तो वो ह्यूमिडिफाइड वाटर जो है, जो ह्यूमिडिफाइड पानी है, उसको बहुत साफ रखने की ज़रूरत है ऑक्सीजन सपोर्ट सिस्टम में अगर कोई पेशेंट है तो। अब ट्रीटमेंट क्या है black fungus का, ठीक है, वो जान लेते हैं। ऑब्वियसली क्योंकि ये एक फंगल इन्फेक्शन है, मोल्ड से फैलता है, तो इसको एंटी फंगल से ट्रीट करते हैं अगर ये शुरुआती स्टेजेस में है। अगर ये बढ़ जाता है तो दूसरे में इसको सर्जरी की ज़रूरत हो सकती है, ठीक है। और not last but not the least, कुछ नोट हैं। ये जो black fungus या म्यूकोरमाइकोसिस है, it hasn't been now till now an outbreak, मतलब इसका कोई बहुत बड़ा संक्रमण नहीं आया है, पर जो इसके पाँच छः केस आते थे इंडिया में, कुल पाँच छः या ज़्यादा से ज़्यादा बीस लगा लीजिए, उनके कंपैरिजन में पाँच हज़ार या सात हज़ार बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो केसेस का आउटब्रेक नहीं हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं फैला है, लेकिन पहले के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है। दूसरा यह है, if it is not cure timely it can be deadly, ठीक है। अगर टाइम से इसकी पहचान और इसका इलाज ना किया गया तो ये जानलेवा हो सकता है। तो ये था आज का black fungus. मैंने बहुत शॉर्ट पर बहुत डेप्थ और डिटेल में आप लोगों को ये पूरा black fungus समझाया। मुझे नहीं लगता इससे बाहर पे कहीं पे इसका अगर बहुत डिटेल में आपको जानना हो तो उससे वो अलग चीज़ है, लेकिन बहुत नॉलेज के लिए और करंट अफेयर के लिए इतना काफ़ी है। और यार बहुत मेहनत कर रहे हैं हम लोग for providing you best content. Please अगर आप हमारा काम पसंद कर रहे हैं, हमारे मेहनत को सब अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो please subscribe to the A S Y zone. Will be very happy, will be motivated.